तो सेजेरियन सेक्षन नॉर्मल डिलेबरी होना और एक ऑपरेशन से डिलेबरी होना उसमें काफी अंतर है तो दोस्तों आप ऑपरेशन से बचने के लिए आप क्या टिप्स कर सकते हैं और ऑपरेशन से बचने के लिए हमें कौन कौन से इसे टिप्स अपनाने चाहिए जो प पाफिक बात करते हैं कि पांच आई से कौन कौन से काम है जो आपको करने चाहिए प्रॉपर और इसके करने से सारी समस्याद दूर हो जाती है और आपके जादा हुजाते हैं इसके पीछे दोस्तों एक सबसे बड़ी बहस होती है है के कि अ गर्भाब वस्ता के दोरान घर्भबत लाओं के घर्भा वस्ता की धो इसजनग को फिर रज होता है खान पीन बहुँ जादा एम रहे या दिक्र लाइन दर्ब नहीं सहे सकती हैं लेवर गुष अधर ऊपरेरशन कкусिया ले आप है अब क्या नहीं पेन कुछ पलों के दर्द का तोपिक होता है उसको मैंना सही नहीं पाती है और उस से बचने के लिए कि लिए आपको क्या है कि उसे परिशानियों को सही करने के लिए या उस तरह की आपको परिशानियों से प्रैक्टिक्स करने के लिए तो आपको क्या है दोस्तों किस तरह से प्रकुशन करना है आज वो बताएंगे कि नॉर्मल डिलेवरी के लिए आपको क्या benefits मिल सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि दोस्तों आप जब भी आपके pregnancy रहती है pregnancy के दोरान आप बुक्स का इस्तिमाल करते हैं जैसे बुक आती है और बुक रहती है तो बुक्स में क्या है दोस्तों कि आपको pregnancy की बहुत सारी टिप्स ऐसी मिल जाती है pregnancy normal delivery कैसे होती है और उसके साथ साथ क्या है दोस्तों आपको जो बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है जैसे आपको progression कैसे भरतना है तो आप एक labor से संबंदित आप बुक्स का इस्तिमाल लेते हैं तो उससे संबंदित आपकी जोतनी भी problem होती है आपके consultancy में करती है diet को लेके होता है या इससे संबंदित और भी problem रहती है तो आप उससी को proper ध्यान में रखते हुए उससी को देख सकती है अच्छा next point की बात करते हैं कि जब भी आपको healthy food का इस्तिमाल लेते हैं गरवाबस्ता के दरा healthy food का भी बुश्य जरूर लेता है कि जब भी आप healthy food का इस्तिमाल करते हैं तो आपकी सरी के अंदर जो होने वाले चिंज़स हैं उनको आप में महसूस कर सकते हैं साथी साथ में जो delivery से मजबूत delivery जब होती है delivery के समय बोड़ी में मजबूत ही लाने के लिए आपको कुछ special diet लेनी होती है बोड़ी को मेंटिंग करने के लिए और साथी साथ में क्या है जोस्तों जब भी आप ऐसी आपके सामने situation आती है कि आपके normal delivery होने के चांस है तो आप उस तरह से over dieting नहीं ले सकते हैं proper आप डाइटिंग में रहे के अपनी बोड़ी को maintain करके आप अच्छी तरह से अच्छी वाली diet अच्छी तरह से ले सकते हैं पानी के जादा सेवन गरना है यह पानी का इस्तिमाल जादा करती तो पानी के इसे जो आपकी बोड़ी की degradation होता है साथी साथ में क्या है बोड़ी के अंदर वह कमिया होती है या sweating जादा होती है उससों सिती में भी आपको water लेने से काफी benefits मिलते हैं साथि साध्य में आपको चौथे पॉइंट की बात करते हैं जब भी आपके प्रेङिनिंशी के दुरान बोलते हैं कि भ्रहम होता है कि हिलना दुरन नहीं आपके लिए कि आप हाड़ एक्सरासाइस कीजिए हाड एक्सराइस नहीं करते हैं तो आप लॉर्मन एक्सराइस करने से भी आपको बहुत जादा benefit मिलता है साथ नद। ब 현재 कोई भी परिषानियां रहती हैं इससे संबन सबने तो आप इंग करने कि लिए एक्सायज है बॉर्निंग बॉक है यह सब कर सकते हैं नेक्स्ट दोस्तों क्या है कि जब भी आपके सबसे मैंट पॉइंट क्या है कि हम एक सेदर्द भी बनाने दोस्तों के हमारे ऑपरेशन भी होना है हम मैं कैसे जहिल पाऊंगी लेवर पेंग बहुत तेज होता है मै कैसे कंडूल कर पाऊंगा तो यह सब प्रोब्लम एक मानसिक संतुलन को मैरेज करने के लिए सब किया जाता है जब तक आप मानसिक संतुलन को प्रोपर बना के लिए रख सकते हैं जब तक आप मानसिक संतुलन को पूरी तैसे प्रपेर नहीं करेंगे कि हमारे नॉर्मल डि लेपरी होने के चांस जाना है जाते हैं इसे टिप्सों करें अपनाते हैं तो जो के आपोगे वीडियो पसंद आ है तो चैनल को संस्कार किजीगा चैनल को संस्कार करते समय बैल आइकन गूलाईएगा और इसे संभर दे儿 वीडियो आपको आई बटन में देखने को मिलेंगी और कोई भी कुशन रहता है नौर्म डेली में इसे संबने जाए आपको इसे संबने तो आप कुश्चन अभी जेज़क पूछ सकते हैं धन्यवाद दूस्तों जैहिंद बने मात रहे हैं